नमस्कार। मनुष्य के आचरण को तीन भागों में बांटा जा सकता है। विकृति, अर्थात किसी दूसरे का जो है वो मेरा हो जाए, इसलिए छीन कर मैं उसको लेता हूँ, ये हो गई विकृति। उसके बाद है प्रकृति, जो मेरा है उसका पूरा उपभोग मैं करता हूँ, इसका अर्थ है प्रकृति। और सामने वाले की आवश्यकता को पूरी करने के लिए मैं अपनी वस्तु भी उसको देता हूँ, ये हो गई संस्कृति। संस्कृति का निर्माण होता है श्रेष्ठ चरित्रों से और श्रेष्ठ चरित्र बनते हैं श्रेष्ठ संस्कारों से। हमारे देश के बारे में कहा जाता रहा है, एतद्देश प्रसूतस्य सकाशादग्रजन्मनः स्वं स्वं चरित्रं शिक्षेरन् पृथिव्यां सर्वमानवाः। मतलब हमारे इस भारत देश के लोगों के ऐसे श्रेष्ठ संस्कार है, ऐसा श्रेष्ठ चरित्र है कि सारी मानव जाति, सारी पृथ्वी के लोग इससे शिक्षा ले। परंतु पाश्चात्य विकृति के अंधाकरण ने हमें नीचे गिरा दिया। आज सुबह ही अखबार में आज मैं पहला एक समाचार पढ़ रहा था और उसमें लिखा था कि रेवाड़ी हरियाणा में एक 10 साल की बालिका के साथ सात लड़कों ने सामूहिक बलात्कार किया और उसमें से छः बालक तो 10 से केवल 10 से 12 वर्ष की आयु के हैं और उसमें भी तीन उसके अपने परिवार के हैं, रिश्तेदार हैं। अब देखिए कितनी दिल को दहला देने वाली घटना है, समाज किस दिशा में जा रहा है। 10 से 12 साल के लड़के अपने परिवार की ही, अपने रिश्ते की ही एक छोटी बालिका के साथ सामूहिक बलात्कार कर रहे हैं। किस दिशा में जा रहा है हमारा समाज? ये जानकारी, ये समाचार हमें ये सोचने के लिए मजबूर कर देता है, झकझोर देता है। ये वो देश है जहाँ नवरात्रि के दिनों में बालिका पूजन होता है, छोटी-छोटी बालिकाओं का भी पूजन होता है। ये वो देश है जब सीता मैया का अपहरण हो गया और उसके बाद राम जी और लक्ष्मण जी सीता मैया को खोज रहे थे तो रास्ते में उनको कुछ आभूषण मिले। तो जैसे ही गले का हार मिला तो राम जी लक्ष्मण को कहते हैं, देख तेरी भाभी का हार है ना। लक्ष्मण जी बोले, नहीं मुझे पता नहीं है भाभी का है या किसी और का है। थोड़ी दूरी पर कंगन मिले, अरे ये देख तेरी भाभी के कंगन है ना। मुझे पता नहीं भैया भाभी के है किसी और के है। और फिर थोड़ी दूरी पर जो पायल गिरी थी वहां दौड़ते हुए जाकर लक्ष्मण जी ने कहा कि भैया ये देखो मेरे भाभी की पायल है।
मतलब लक्ष्मण जी इतना श्रेष्ठ चरित्र, इतना श्रेष्ठ आदर्श, इतने श्रेष्ठ संस्कार कि उनकी नज़र हमेशा अपने भाभी के पैरों में ही रहती थी। और इसीलिए श्लोक प्रचलित हुआ, नाहम जानामि केयूरे, नाहम जानामि कुंडले, नृपुरे अपि तो जानामि नित्यम पादाभिवंदनात्। मैं केवल इस पायल को जानता हूँ जिसके जिन पैरों की मैं सदा चरण वंदना करता था, उस पैरों में पहने हुए इन पायलों को तो मैं जान सकता हूँ, बाकी के आभूषणों के बारे में मुझे मत पूछिए। ऐसे श्रेष्ठ आदर्श, ऐसे श्रेष्ठ संस्कार हमारी परंपरा ने, हमारे इतिहास ने, हमारी संस्कृति ने हमें दिए। लेकिन भोगवाद के चलते हम सब लोग चाहिए रे चाहिए रे, हमारे दैहिक सुखों की पूर्ति के लिए ही सारा जीवन खपाने लग गए। हमारा देश तो ऐसा है जहाँ पर सर्वत्यागी संतों की पूजा होती है, साधुओं की पूजा होती है। आप कोई भी एक उदाहरण बता दीजिए कि वो बहुत अच्छा कमाने वाला व्यक्ति है, बड़ा धनाढ्य व्यक्ति है, इसलिए उसकी पूजा इस देश में हुई हो। ऐसा उदाहरण देखने से भी, खोजने से भी नहीं मिलता। एक बहुत अच्छी कहानी याद आती है। एक विदेश में पढ़ा हुआ एक नवयुवक और बड़ा सूट कोट टाई पैंट पहन के और सूट बूट में चल रहा था, ट्रेन में सफ़र कर रहा था, और उसके सामने ही एक अनाड़ी अनपढ़ ऐसी महिला थी, उसके साथ उसका छोटा बच्चा भी था। वो अनपढ़ गवार महिला, पता नहीं उसने स्कूल का मुंह देखा भी कि नहीं देखा। और ये जो व्यक्ति नवयुवक सामने बैठा था, ये बड़ी मस्ती के साथ सिगरेट पी रहा था और धुआं सामने वालों के ऊपर फेंक रहा था। जैसे ही उसकी सिगरेट ख़त्म हो गई, उसने वो सिगरेट का बचा हुआ टुकड़ा खिड़की से बाहर फेंक दिया। उसी समय वो बच्चा जोर से चिल्लाने लगा, माँ देखो गंगा आई, गंगा आई। हुआ ये था कि वो रेल चलते हुए पुल पर आ गई जिसके नीचे से गंगा नदी बह रही थी। तो वो जो अनपढ़ गवार महिला थी, उसने अपने बेटे को एक चपत लगाई और कहा, गंगा नहीं, गंगा मैया आई है कहो। और ऐसा कहकर उस मैया ने, उस अनपढ़ गवार महिला ने एक रुपए का सिक्का दिया और अपने बेटे को कहा, ये गंगा मैया को प्रसाद के रूप में चढ़ाओ, अर्पित करो। कहा तो एक तरफ सिगरेट का टुकड़ा गंगा की ओर फेंकने वाला वो नवयुवक, पढ़ा लिखा नवयुवक, और कहा दूसरी ओर श्रेष्ठ संस्कारों से युक्त वो अनपढ़ महिला जिसने गंगा मैया कहने के लिए बोला और यहाँ तक कि कुछ न कुछ समर्पण का भाव, समर्पण का संस्कार बच्चे के अंदर पैदा हो, इसलिए एक रुपया गंगा जी को अर्पित करने के लिए दिया।
तो इससे ध्यान में आता है केवल शिक्षा से हम श्रेष्ठ संस्कार पाते हैं ऐसा नहीं है। संस्कार अलग है, शिक्षा अलग है, हमें दोनों की आवश्यकता है। लेकिन केवल शिक्षा के पथ पर आगे बढ़े तो हम केवल काले अंग्रेज ही तैयार कर पाएंगे और हमारे देश को शिक्षा के साथ-साथ संस्कार की उतनी ही ज़्यादा आवश्यकता है। हम कहते हैं जो गांव में हमारा काम चलता है उसके अंदर जो केंद्र चलता है हम उसको कहते हैं सूर्या संस्कार केंद्र। और वहाँ पर पढ़ाई के साथ-साथ अच्छी संस्कार की बातें भी उनको बताई जाती है। जैसे माता पिताजी और घर में जो बड़े बुजुर्ग हैं उनके रोज उठकर पाँव छूना। दूसरी बात बताई जाती है कि जो बड़े आज्ञा देते हैं, जो बात कहते हैं, उस आज्ञा का पालन करना। इसके साथ साथ बहुत सारी और भी बातें बताई जाती है, जैसे रोज रात को सोते समय माँ के पाँव दबाकर सोना, चरण सेवा करके सोना है। फिर भोजन करने से पहले भोजन मंत्र बोलने के बाद ही अन्न को ग्रहण करना है। ये छोटी-छोटी बातें हैं। सुबह उठते हैं तो भूमि माता को वंदन करके ही उठना है। जब स्नान करते हैं तो श्रेष्ठ नदियों को स्मरण करके उस पानी के अंदर उनको स्मरण करते हुए स्नान करना है और अपने को पवित्र करना, कर लेना है। तो ऐसी छोटी-छोटी बातों के संस्कार हमें, हम संस्कार केंद्र के अंदर बताते हैं। इसके साथ-साथ उत्सव कैसे मनाना, हमारी दिनचर्या कैसे हो, सुबह जल्दी उठना, जल्दी सोना और उससे क्या लाभ होता है ये हम बताते हैं। और हमारा व्यवहार कैसा हो, हम मीठी वाणी बोल करके कैसे सारे समाज को अपने साथ जोड़ ले, ऐसी छोटी-छोटी बातें भी हम संस्कार केंद्र में सिखाते हैं। एक कहानी शायद हम सब लोगों ने सुनी हो। एक डाकू था और उसने अपनी आखिरी डकैती में एक बड़े धनाढ्य व्यक्ति की हत्या की, उसके पूरे परिवार की हत्या की और सारा धन छीन लिया। स्वाभाविक है उस राज्य का जो कानून था उसके मुताबिक उसको फांसी की सज़ा हुई और सज़ा जब हुई तो उससे मिलने के लिए उसकी माँ पहुंची और माँ को बड़ा दुख हो रहा था कि अब मेरे बेटे, बेटे को फांसी हो जाएगी, तो बड़े दुखी मन से रोते हुए उसके पास आई, उसको देखकर ही उसके आंसू बह निकले। तो जो डाकू था उसने उस जेल के अधिकारियों से प्रार्थना की, क्या मैं अपनी माँ से गले लग सकता हूँ, उसके लिए मुझे इन सलाखों से बाहर आने की अनुमति मिलेगी? तो लोगों ने सोचा माँ बेटे का प्यार है, इसके बाद तो कभी मिल नहीं पाएंगे, तो इसलिए मिलने की अनुमति दी। वो डाकू जैसे ही माँ से गले लगा, उसने जोर से उसका कान काट लिया, अपनी माँ का ही कान काट लिया।
वो जेल के अधिकारी बड़े आश्चर्यचकित हुए, उन्होंने झट से उस कैदी को दूर किया, डाकू को दूर किया और माँ भी उसकी एकदम आँसू भी बहा रही थी और तभी कान से खून बहने लग गया। उसको भी बड़ा गुस्सा आया अपने बेटे पर। तो माँ भी आश्चर्यचकित होकर देखने लगी कि ये मेरा बेटा होकर मेरा कान काट रहा है। तो जेल के अधिकारियों ने उसके दो डंडे लगाए और कहा, अपने माँ माँ के साथ कोई ऐसा व्यवहार करता है? तो उस डाकू ने जो उत्तर दिया, उस माँ को हमेशा याद रहने वाला उत्तर था। उस डाकू ने कहा, जब मैंने जीवन की पहली चोरी की थी, उसी समय अच्छे संस्कारी की, संस्कारों की सीख देते हुए अगर मेरी माँ ने मुझे दो तमाचे लगा दिए होते तो आज मुझे फांसी की सज़ा नहीं होती। ये बचपन में होने वाले छोटे छोटे संस्कार व्यक्ति को आगे जीवन में कहाँ तक ले जाते हैं, ये इस उदाहरण से हमें पता चल सकता है। हम क्या कहते हैं, इससे ज़्यादा हम कैसा आचरण कर रहे हैं, कैसा व्यवहार कर रहे हैं, इसका असर सामने वाले पर होता है। इसलिए गीता में भी कहा गया, यद्यदाचरति श्रेष्ठस्तत्तद्देवेतरो जना स यत् प्रमाणम कुरुते लोकस्तदनुवर्तते। मतलब जो श्रेष्ठ समाज में जो श्रेष्ठ लोग हैं, वो किस तरह का आचरण करते हैं, ये देखकर पूरा समाज उनका अनुकरण करता है। इसलिए हम सब लोगों की ये बहुत बड़ी ज़िम्मेदारी हो जाती है कि श्रेष्ठ संस्कारों से युक्त होकर अपने आचरण से समाज को एक दिशा दे। क्योंकि बड़प्पन कोई आयु या पद के कारण नहीं आता, बड़प्पन आता है उस व्यक्ति के संस्कारों के कारण, उस व्यक्ति के चरित्र के कारण। और इसलिए उस श्रेष्ठ चरित्र को गढ़ने के लिए श्रेष्ठ संस्कारों को गढ़ना होगा, श्रेष्ठ संस्कारों में पल्लवित होना होगा। हम जो खेल भी खिलाते हैं तो भारतीय खेल जैसे है तो उसके अंदर एक खेल है, मैं हूँ बंदा वीर बैरागी। देखिए, खेलों में भी कितने संस्कार है। दो पंक्तियों में सभी बालक खड़े हैं और एक बहादुर बंदा बैरागी की तरह बहादुर बनकर कोई होनहार लड़का और उस दोनों कतारों के बीच में से जाता है। कतार में खड़े हुए सारे बालक उसकी पीठ पर गुद्दे मारते हैं, फिर भी उस संकटों के बीच में से निकलने का बंदा बैरागी जी का जो श्रेष्ठ संस्कार है वो उस खेल से हमें मिलता है। वो बीच में से दौड़ने वाला बोलता है, मैं हूँ बंदा वीर बैरागी, और ऐसे वीरता के संस्कार लेकर वो आगे बढ़ता है। हम सब लोग जानते हैं छत्रपति शिवाजी महाराज के बचपन में ऐसी वीरता के संस्कार कराने वाले खेल उनकी माँ उनको खिलाती थी। उनके सहयोगियों के साथ में, उनके साथियों के साथ ऐसी वीरता के संस्कार करने वाले श्रेष्ठ खेल वो खेलते थे। ऐसी एक खेल है, मैं हूँ शिवाजी।
जैसे जो छूने के लिए आने वाला है वो मुझे अगर पकड़ने वाला है तो बीच में से ही कोई निकलेगा और कहेगा मैं हूं शिवाजी, अब उसको पकड़ना पड़ेगा। तो मैं शिवाजी बनूं, उनकी तरह श्रेष्ठ बनूं, बहादुर बनूं, ऐसे संस्कार खेल से भी हमें मिलते हैं। तो एक खेल का भी अपना महत्व है कि हम कौन से खेल खेल रहे हैं। तो संघ के एक प्रचारक थे, वो छोटे-छोटे बच्चों में दूसरी तीसरी कक्षा में पढ़ने वाले बच्चों के खेल ले रहे थे और खेल था खाऊंगा, मतलब ऐसे हाथ करके तैयार रहना है और जैसे ही कोई खाने वाली चीज़ बोली जाएगी तुरंत बोलना है खाऊंगा। जैसे बोला कि आम खाऊंगा, लड्डू खाऊंगा, और कोई ऐसी चीज़ बोल दी जैसे कंकड़, तो जिसने हाथ उठा लिया, एक्शन कर दिया और खाऊंगा बोल दिया, वो आउट, वो बाद। तो ऐसे खेल का क्रम जब चल रहा था तो उन्होंने अचानक बोल दिया गोबर। तो किसी बच्चे ने गलती से झट से बोल दिया खाऊंगा। सारे बच्चे हंसने लगे, कहने लगे अरे देखो ये गोबर खाता है। खेल का क्रम आगे बढ़ा, बढ़ते हुए ही उन्होंने कहा पैसा, और जैसे ही किसी ने खाऊंगा बोला तो प्रचारक जी ने कहा जीवन में कभी गोबर खाने की नौबत आए तो चलेगा, लेकिन पैसा कभी मत खाना। उन छोटे-छोटे बाल मनों पर ये जो संस्कार हुआ है, आपको क्या लगता है जीवन भर के लिए वह पथ प्रदर्शक बनेगा। तो इस तरह के श्रेष्ठ संस्कार युक्त खेल भी आवश्यक है। हमारी सारी कृतियों में ये संस्कार झलकते हैं। संघ के एक बहुत बड़े अधिकारी हुए बाला साहब आपटे जी, तो परम पूज्य डॉक्टर हेडगेवार जी ने उनको संघ के साथ जोड़ा, लेकिन पहले तो जानते नहीं थे, परिचय नहीं था, कौन था, मिले भी नहीं थे। लेकिन शाखा में जो कुछ छोटे बाल स्वयंसेवक आते थे तो डॉक्टर साहब उनके घर पर जाते थे कि अरे आज क्यों नहीं आए शाखा में, तो बताते थे कि आज तो टाइपिंग का क्लास था। तो अच्छा कहाँ जाते हो टाइपिंग के लिए, क्या टाइप करवाते हैं? तो जब उन्होंने देखा तो टाइपिंग के कागज़ पर देशभक्ति की कहानियाँ टाइप करवाई गई थी। तो उन्होंने कहा अरे ये कौन करवाता है बताओ। तो जब लेकर गए तो बाबा साहब आपटे जी से परिचय हुआ, वो डॉक्टर साहब से मिले, संघ की विषय को, संघ के विषय को जाना, और फिर वो बाबा साहब आपटे भी संघ के कार्यकर्ता ही नहीं प्रचारक बन गए। तो हर काम में क्या संस्कार युक्त आदत हम छोटे बच्चों में डाल रहे हैं, ये बात हमें ध्यान देनी होगी। तो हम क्या पढ़ते हैं ये भी महत्वपूर्ण है।
क्या संस्कारप्रद पुस्तकें हम पढ़ते हैं या जिससे चरित्र नष्ट हो ऐसी साहित्य को हम पढ़ते हैं? हमारे देश में कितने श्रेष्ठ साहित्य हुए, रामायण, महाभारत, गीता, वेद, उपनिषद, पुराण और श्रेष्ठ संस्कारों से और ज्ञान से युक्त ये सारे ग्रंथ हम पढ़ते हैं तो हमारे जीवन को श्रेष्ठता की ओर ले जाने की ओर, बालकों को उनके जीवन में श्रेष्ठ बनने की ओर हम अग्रसर करेंगे। वीर बालक, वीर बालिकाएं, एक लोटा पानी, कल्याणकारी कहानियाँ, देश विदेश के वीर बालक, बोध कथा, ऐसी न जाने गीता प्रेस की कितनी सारी पुस्तकें हैं। वो पुस्तकें हम घर में लाए और हमारे बच्चों को पढ़ाए, अपने केंद्र पर, संस्कार केंद्र पर बच्चों को पढ़ाए तो श्रेष्ठ जीवन चरित्रों का निर्माण हम कर सकेंगे। ये जो वेद की बात मैंने कही, ऐसा कहते हैं कि ये वेद के अंदर इतना ज्ञान भरा हुआ है कि जर्मनी के लोग यहाँ पर आते हैं, संस्कृत सीखते हैं, जर्मनी उनकी मातृभाषा, वो छोड़कर संस्कृत सीखते हैं, वेदों का अध्ययन करते हैं और उसमें जो ज्ञान का वर्णन किया है उसके आधार पर अपने देश में नई-नई तकनीकों का निर्माण करते हैं, नए यंत्र और औजारों का निर्माण करते हैं और अपने देश को भी श्रेष्ठ बनाते हैं। ऐसा एक साहित्यकार ने कहा था कि आपके देश में बालकों और युवाओं के होठों पर कौन से गीत है ये बताओ, मैं उस देश का भविष्य आपको बता दूंगा। अगर बालकों के, युवाओं के जीभ पर भक्ति के, देशभक्ति के गीत है, भजन है, तो ये मानना चाहिए कि निश्चित ही उस देश का भविष्य उज्जवल है। और ऐसे उज्जवल भविष्य का निर्माण करना है तो ऐसे ही गीत और भजनों को हमारे जुबान पर हमेशा रखना होगा। हमारी रुचियां कैसी हो ये भी महत्वपूर्ण है। हमारी हॉबीज, हम कैसी, कैसे कामों को कर कर, कैसी बातों को सीख कर रुचि लेते हैं, ये भी बड़ा महत्व का विषय है। अगर किसी को श्रेष्ठ महापुरुषों के चरित्र पढ़ने में रुचि है, किसी को वैदिक गणित पढ़ने में रुचि है, किसी को चेस, शतरंज का खेल खेलने की और उसको सीखने की रुचि है, और किसी को अच्छी कविताएं, प्रेरक कविताएं बनाने का अगर रुचि है, किसी को बड़े सुंदर महापुरुषों के और देवी देवताओं के चित्र बनाने की रुचि है, तो निश्चित रूप से ये रुचि भी हमारे संस्कारों का भाग बनेगी।
और इन रुचियों के कारण जो गुण निर्माण होंगे, उन सारे गुणों का उपयोग मैं अपने परिवार, अपने समाज, अपने देश को आगे ले जाने के काम में उपयोग में लाऊँगा। ये भावना हमारे मन के अंदर होनी चाहिए। सावरकर जी जो श्रेष्ठ क्रांतिकारी हुए, क्रांतिकारियों के भी प्रेरणा स्रोत रहे, उन्होंने, उनके अंदर बहुत सारे गुण थे, बैरिस्टर तो थे ही, श्रेष्ठ साहित्यकार थे, उन्होंने कितनी सारी, कितने सारे साहित्यों का निर्माण तो अंडमान की जेल में कर दिया। कविताएँ भी लिखी, बड़ी पुस्तकें भी लिखी, उपन्यास भी लिखे, अपना आत्मचरित्र भी लिखा, मैजिनी का आत्मचरित्र लिखा, भारत के अठारह सौ सत्तावन के स्वातंत्र संग्राम का वर्णन करते हुए इतिहास को लिखा, भारत के छह स्वर्णिम पृष्ठ इतिहास के जो है उसको लिखा, ऐसे श्रेष्ठ साहित्य का निर्माण किया। उनको तैराकी तो आती थी, इसीलिए मार्सिलिस के बंदरगाह पर जाने के लिए 12 मील लंबी तैराकी करके गए। और इसके साथ साथ जो भी गुण उन्होंने अपने जीवन में ग्रहण किए थे, वो प्रार्थना करते थे कि हे मातृभूमि, इन सारे गुणों का उपयोग तेरी स्वतंत्रता के लिए, तेरे उत्थान के लिए हो, तभी उन गुणों का मेरे अंदर आना लाभदायी होगा, उपयोगी होगा। एक गीत बहुत अच्छा हम सब लोगों को प्रेरणा देने वाला है। उसमें कहा गया है, निर्माणों के पावन युग में हम चरित्र निर्माण न भूले, स्वार्थ साधना की आंधी में वसुधा का कल्याण न भूले। ये जो अंधी दौड़ चल रही है और ये जो दैहिक और भौतिक भोग विलास के साधनों को जुटाने की अंधी दौड़ चल रही है, इसके बीच में जो कवि है वो कहता है कि हम अपने श्रेष्ठ संस्कारों को, अपने श्रेष्ठ चरित्रों को न भूले और उस चरित्र की दिशा में हम आगे बढ़ते चले। एक बार स्वामी विवेकानंद जी अमेरिका में जब टहल रहे थे, तो जब वो सड़क से जा रहे थे तो बहुत सारे अमेरिकन उनकी वेशभूषा को देखकर, क्योंकि वो गेरुआ वस्त्र पहना हुआ था, संतों वाला, साधुओं वाला, तो वो पहनकर चल रहे थे, पगड़ी लगाई हुई थी सिर के ऊपर। तो जब वो चल रहे थे तो बहुत सारे अमेरिकन्स उनको देखकर हंस रहे थे, उनकी हँसी उड़ा उड़ा रहे थे, उनका मजाक उड़ा रहे थे। तो एक अमेरिकन तो पास आकर बोला, अरे ये कैसे बे बेहुदे वस्त्र पहन रखे हैं, ये तुम्हारे पास सूट बूट टाई कोट नहीं है? तो स्वामी विवेकानंद जी ने उत्तर दिया था, तुम्हारे देश में दर्जी के द्वारा बना हुआ ये जो सूट और कोट और पैंट है, इसके कारण से सभ्यता नापी जाती होगी, लेकिन हमारे देश में तो गुरुओं के द्वारा मिले हुए श्रेष्ठ संस्कार और उनके चरित्र के द्वारा ही व्यक्ति की ऊंचाई नापी जाती है। ऐसे श्रेष्ठ देश में हम सब लोग पैदा हुए हैं, भगवान की कृपा ही है।
क्योंकि जिस देश में पैदा होने के लिए स्वर्ग के देवता भी तरसते हैं, ऐसे भारत भू पर हमें जन्म मिला है। तो जो संस्कार की बात कर रहे हैं, उन संस्कारों को धारण करके हमने अपने जीवन को श्रेष्ठ बनाना है। श्रेष्ठ जीवन से हमने आध्यात्मिक उन्नति करनी है, भगवान की भक्ति की ओर आगे बढ़ना है। जब भगवान की भक्ति हमारी तीव्रता से प्रकट होगी, तभी प्रभु की प्राप्ति हमें हो पाएगी। अरे यही तो इस मानव जीवन का अंतिम लक्ष्य है कि हम प्रभु की प्राप्ति करें, और उस अंतिम लक्ष्य तक पहुंचने के लिए आज मिले हुए छोटे-छोटे संस्कारों के जो बीज है, अच्छे संस्कारों के बीज है, ये जब पनपेंगे तभी जाकर हम अपने अंतिम लक्ष्य तक आसानी से पहुंच सकेंगे। और इसीलिए तो इस भारत भूमि में जन्म मिला है। इस श्रेष्ठ धरा पर जो जो लोग जन्म लेते हैं, ये आखिरी स्टेशन है। इसके बाद ये जो जन्म मरण का चक्र है, ये छूट करके भगवान की प्राप्ति होने वाली है। और उसी श्रेष्ठ उद्देश्य के लिए हम सब लोग अपने अंदर श्रेष्ठ संस्कारों को ग्रहण करें। इस तरह से हम सभी स्वयं अपने अपने परिवार और अपने समाज को संस्कारित कर अपने जीवन के उद्देश्य को प्राप्त करें, अपने जीवन को सार्थक करें, यही प्रभु चरणों में प्रार्थना करता हूँ। धन्यवाद।